Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे roadways के बारे में। देखिए, पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था? पिछले वीडियो में हमने आपको चैप्टर का जो सेकंड पिलर है उसका इंट्रोडक्शन दे दिया है। क्या? तो हमने Settlement पूरा कंप्लीट कर चुके हैं इस चैप्टर का। Transport की अगर बात करते हैं तो Transport क्या होता है वो मैंने आपको समझा दिया, किस तरह से Transport, जो Transport सिस्टम है उसका इवोल्यूशन हुआ है over the period of time, वो मैंने आपको समझा दिया है। अब मैंने आपको यह भी बताया कि जो मॉडर्न मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है उसे हम चार कैटेगरी में क्लासिफाई कर सकते हैं। कौन कौन सी है वो चार कैटेगरी? तो उन चार कैटेगरीज को पढ़ेंगे जिसमें से एक क्या है, roadways है। देखो, roadways है, रेलवेज है, वाटरवेज है, एयरवेज है, ये चार कैटेगरीज हैं। तो चारों कैटेगरीज टॉपिक बाय टॉपिक हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो ये जो पहला टॉपिक है roadways, उस चीज को हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। फाइन, कनेक्ट कर पाए हो ना डॉट को? अब देखो यहाँ पे क्या है। तो roadways क्या है? Means of transport specially for short distance. Short distance क्यों लिखा है ये समझो, मतलब आप रोड पे चलते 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 इंडिया से कहीं भी जा सकते हो, आप इंडिया से पाकिस्तान चले जाओ, आपको कोई रोकेगा नहीं, ठीक है। लेकिन ये आइडियल होता है किसके लिए? ये आइडियल होता है शॉर्ट डिस्टेंस के लिए। समझा रहा हूं कैसे। देखो क्या होता है कि मान लो आपको कहां जाना है, आपको से सेठ आप भोपाल में रहते हैं, ठीक है, कि आप भोपाल में रहते हैं। अब आपको क्या जाना है, भोपाल सेंट्रल में इंडिया के एकदम। अब आपको कहीं भी जाना हो, जैसे साउथ में जाना है, मान लो साउथ में आपको केरला जाना है, तो आप भोपाल से केरला जाओगे तो पहुंच तो जाओगे, ऐसा नहीं कि आप रास्ते रास्ते में कहीं भूल जाओगे, रास्ते भटक जाओगे या फिर पहुंचना इंपॉसिबल है, पहुंच जाओगे आप बहुत आसानी से, आप चाहो तो पैदल पैदल निकल जाओ, ठीक है। लेकिन क्या है, लेकिन इसमें टाइम ज्यादा लगेगा, आपको पता है roadways के थ्रू, ठीक है। इस मतलब इस मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के अगर थ्रू आप जाएंगे तो आपको टाइम ज्यादा लगेगा, पेट्रोल भी ज्यादा लगा दोगे आप, पेट्रोल डीजल जिस भी गाड़ी से जाओगे आप। तो इस तरह से क्या है कि टाइम कंज्यूमिंग ये होता है लॉन्ग डिस्टेंस पे। लेकिन अगर मान लो आपको क्या करना है, आपको भोपाल से भोपाल में ही किसी एक कॉलोनी से दूसरी कॉलोनी में जाना है, या फिर भोपाल के आसपास का कोई एरिया ले लो, जैसे आपको भोपाल से होशंगाबाद जाना है, ठीक है, ये सब मध्य प्रदेश के शहर बता रहा हूं मैं आपको। तो अब क्या है, ये शॉर्ट डिस्टेंस है। शॉर्ट डिस्टेंस आप भोपाल से होशंगाबाद के लिए आप क्या हेलीकॉप्टर नहीं लाओगे ना, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे शॉर्ट डिस्टेंस पे जाने के लिए आप roadways प्रेफर करोगे, आप अपनी कार से अपनी बाइक से कैसे भी जा सकते हो, पैदल भी निकल सकते हो, ठीक है। तो इस सेंस में क्या है, roadways is a means of transport specially for short distance, ठीक है। अब roadways में जैसे आपको समझ में आ गया roadways तो रोड के थ्रू जा रहे हैं आप, ठीक है, रोड is your way. तो ये दो तरह के रोड्स होते हैं यहाँ पे, एक मेटल्ड रोड होते हैं, दूसरे होते हैं अनमेटल्ड रोड, ठीक है। मेटल्ड रोड को पक्का रोड भी कहा जाता है और अनमेटल्ड रोड को कच्चा रोड कहा जाता है। अब आप देखो तो मेटल रोड क्या है, तो यहां पे आप देख रहे हैं मेटल्ड वे में, ऐसा नहीं कि इसमें कहीं कॉपर वॉपर लगा के बनाया है, लेकिन इसमें जिस तरह से डामर वगैरह सारी चीजें लगाई जाती है ना, तो वो थोड़ा क्या रहता है, पक्का रहता है, ऑल वेदर रोड कहलाता है। इसमें बारिश भी हो जाएगी तो भी रोड खराब नहीं होगा। और कच्चा रोड जो रहता है तो ये क्या है, ये सिर्फ एक रास्ते पे गाड़ियां चलते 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 क्या हो गया कि रास्ते के टाइप में क्लियर हो गया है वो। लेकिन आप बारिश होने दो यहाँ पे, ठीक है, तो बारिश होने के बाद में क्या हो जाएगा, ये बहुत ज्यादा यहाँ पे जैसे कीचड़ हो जाएगा, ये सारी समस्याएं आने वाली है। तो सेंस में क्या है, ये ऑल वेदर रोड नहीं होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं, समय के साथ में ये रोड खराब हो जाते हैं। क्लियर? तो मेटल्ड और अनमेटल्ड दोनों मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए। अगली चीज क्या है, अगली चीज देखिए, plains have a dense network of road. Plains जो है तो प्लेन्स में बहुत डेंस नेटवर्क ऑफ रोड होता है। क्लियर है? बहुत ज्यादा क्या होते हैं नेटवर्क, जैसे अगर आप ये मान लो एक पूरा आपका देश है, ऐसा है, मुझे पता है कि स्क्वायर में कोई सा भी देश नहीं होता, लेकिन आप दो मिनट के लिए इमेजिन करो ये देश है आपका, अब पूरे देश में आपको कनेक्टिविटी डेवलप करना है। जैसे कोई इंसान यहां रह रहा है तो ये उसके शॉर्ट डिस्टेंस एरिया हो गए, कोई इंसान यहां रह रहा है ये उसके शॉर्ट डिस्टेंस एरिया हो गए, कोई इंसान यहां रह रहा है उसके ये शॉर्ट डिस्टेंस एरिया हो गए। तो हर हर इंसान क्या करेगा, या फिर हर एरिया में जो गवर्नमेंट होने वाली है वो अपने इन एरियाज को कनेक्ट करना चाहेगी। कनेक्ट कैसे करेगी वो, तो बाय रोड सारी चीजें कनेक्ट हो जाएंगी। तो उस सेंस में क्या है कि जो प्लेन एरियाज रहते हैं, अधिकतर प्लेन एरियाज मतलब क्या होता है, जैसे एक तो माउंटेन हो गए हैं, ठीक है, आपने सिक्स में पढ़ा है, कुछ कहीं पे प्लेटू हो जाते हैं। तो प्लेटू में क्या दिक्कत होती है, प्लेटू में दिक्कत होती है कि जैसे वो जमीन से ऊपर रहता है थोड़ा सा, लेकिन ऊपर जाके टेबल टॉप लैंड हो जाता है। फिर कहीं कहीं पे प्लेन्स होते हैं, एकदम ऐसे प्लेन एरियाज। तो प्लेन एरियाज में देखो माउंटेन पे रोड बनाना डिफिकल्ट है, प्लेटू पे भी अगर आप देखोगे तो ऐसे आपको रोड इस तरह से कुछ बनाना पड़ेंगे, लेकिन प्लेन एरिया में आप अपने हिसाब से कैसे भी रोड बना सकते हो ये। तो प्लेन एरियाज पे रोड कंस्ट्रक्ट करना आसान है, इस कारण से क्या देखने को मिलता है कि roadways जो एक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, तो वो क्या होता है, बहुत डेंसली स्प्रेड रहता है, कहां पे एक डेंस नेटवर्क देखने को मिलता है रोड्स का प्लेन एरियाज में। Clear? Roads have also been built in terrains like desert, forest and even high mountains. अब देखो मैंने कहा प्लेन्स में डेंस नेटवर्क होता है, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि माउंटेन्स पे रोड नहीं बना सकते हो, तो माउंटेन्स वगैरह पे भी रोड बनते हैं, फॉरेस्ट में भी रोड बनते हैं, डेजर्ट रेगिस्तान में भी रोड बन जाते हैं, ठीक है। तो रोड बनाना डिफिकल्ट टेरेन्स, जो डिफिकल्ट रास्ते हैं तो वहां पे भी रोड बन सकते हैं। अब देखो जैसे माउंटेन्स में रोड है, ठीक है, ये एक सुंदर सा नजारा देखने को मिल रहा है, तो नीचे से गाड़ियां एकदम ऐसे गोल घूम के जा रही है, ऊपर चढ़ रही है, क्लियर है। तो इस तरह से माउंटेन्स में भी रोड बनाए जाते हैं, लेकिन रोड कंस्ट्रक्ट करना भी बहुत क्या होता है, डिफिकल्ट काम होता है, वहां पे ड्राइव करना भी डिफिकल्ट काम होता है, लैंडस्लाइड वगैरह आ जाती है, सारी चीजें, क्लियर है। लेकिन प्लेन में आसान रहता है। तो मनाली लेह हाईवे, ठीक है, ये ड्रीम हाईवे होता है बहुत सारे लोगों का, इंक्लूडिंग मी। तो यहाँ पे बढ़िया बाइक से निकलो मनाली, लेह टू मनाली। तो इसमें क्या है, इसमें आपको देखने को मिलेगा कि ये एक ऐसा हाईवे, एक ऐसा रोड है जो क्या होता है, जो बहुत डिफिकल्ट टेरेन पे माउंटेन्स के बीच से काटते घूमते हुए निकला हुआ है, क्लियर है। तो Manali Leh highway in the Himalayan mountain is one of the highest roadways in the world, one of the highest roadways. Highest roadways मतलब ये जो ग्राउंड लेवल है, ठीक है, मीन सी लेवल जो है, तो सी लेवल से लगभग लगभग 4000-5000 मीटर ऊपर की तरफ जो रोड बने हुए हैं, क्लियर, मनाली लेह हाईवे, तो ये उसका एक एग्जाम्पल है। इसी तरह से एग्जाम्पल है। उसी तरह से क्या है, बहुत सारे स्टेट हाईवेज हैं, नेशनल हाईवेज हैं, जो क्या कर रहे हैं, जो कहीं ना कहीं कनेक्ट करके रखे हुए हैं एक जगह से दूसरे जगह को, एक स्टेट से दूसरे स्टेट को, क्लियर है, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स को। So this was all about roadways. आगे क्या है, इसमें एक चीज और देख लो कि roadways एक जो मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, इसमें अलग अलग स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे आपको। तो कहीं कहीं पे क्या होता है, सबवे होते हैं, अंडर पाथ होते हैं, मतलब ये रोड है ऊपर, रोड के नीचे से आपने रास्ता निकाल दिया है। तो क्या होता है, कहीं कहीं पे जैसे चेकिंग चलती है ना, पुलिस वाले यहीं पे कोने में चुप के खड़े रहते हैं, क्लियर है। तो ये सबवेज होते हैं, अंडरवेज होते हैं। तो रोड्स बिल्ट अंडरग्राउंड, नीचे से जो रोड निकले हुए हैं, क्लियर। तो एक रोड है उसके नीचे से एक रोड निकला हुआ है या फिर अंडर से एक टनल टाइप बनाया है, तो उसे सबवे कहते हैं, अंडर पाथ कहते हैं, क्लियर। आगे क्या होता है, फ्लाईओवर्स होते हैं, ये भी रोड ट्रांसपोर्टेशन का पार्ट होता है। तो फ्लाईओवर्स क्या होते हैं, roads built over raised structure. Raised structure मतलब क्या है, जैसे आप देखोगे यहां पे तो ये उठा हुआ स्ट्रक्चर है, एक रोड यहां निकला, एक रोड यहां निकला, एक रोड उसके नीचे से निकला, एक रोड उसके ऊपर से निकला है, क्लियर। तो फ्लाईओवर्स जो होते हैं तो इस तरह से एक रेज्ड स्ट्रक्चर के ऊपर बनाए गए रोड्स होते हैं। So this was all about roadways. Roadways हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। तो हमारा ये जो पिलर है ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्ट जो पिलर है, तो इस चैप्टर में हमने क्या क्या पढ़ लिया, तो Settlement कंप्लीट हो गया। Transport में हमने एक मींस ऑफ Transport देख लिया, roadways. अभी बचे हैं दूसरे मींस ऑफ Transport, तो उन्हें सब सारे जो दूसरे मींस ऑफ Transport उन्हें हम आने वाले वीडियो लेक्चर्स में देखने वाले हैं। इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि Magnet Brains पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स, सारे सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स, सारे चैप्टर्स के भी सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ एक अरेंज फॉर्मेट में, वीडियो लेक्चर्स, वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में फ्री ऑफ कॉस्ट Available है। सारे video lectures free of cost Available है। तो आप घर बैठे बैठे क्या कर सकते हैं, अपना सिलेबस पूरी तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। जब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो फिर आपको किसी प्रकार की चिंता ही नहीं रहेगी। एक हमारी छोटी मदद क्या कर सकते हो आप, कि आप इस प्लेटफॉर्म के बारे में अपने जूनियर्स को, आप सेवंथ क्लास में तो सेवंथ क्लास से नीचे वाले बच्चों को फोर्थ क्लास तक के, और आपके जो ऊपर बड़े भाई बहन सीनियर्स हैं उन सभी लोगों को बताइए कि वो अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक ये सारे कोर्सेज हैं, कुछ सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं, कुछ सब्जेक्ट्स के कोर्सेज अभी चल रहे हैं, ठीक है। और इस तरह से क्या है कि आप सारी चीजें अच्छे से घर बैठे बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। क्लियर? किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video lecture में अगले टॉपिक के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.